श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। हम जो है अष्टमी या नवमी दोनों में से आप किसी भी दिन ये उपाय को कर सकते हैं, पर मैं बोलूँगी आप अष्टमी तिथि को ही कर लीजिए, ठीक है। इसमें करने के लिए मैं जो भी चीज़ें लगेंगी मैं आपको बताऊंगी। उससे पहले मैं आप सभी को बोलना चाहती हूँ कि जो भी लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल बटन को दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। हमारे पूज्य गुरुजी ने शिव महापुराण की कथा में बताया है, आपका कोई भी ऐसा धन है जो भैया रुका हुआ है, किसी को भी आपने धन दिया है या आपके घर में ही किसी के से आपका जैसे धन संपत्ति का कुछ बंटवारा होने होने को है और वो नहीं हो पा रहा है, धन मतलब रुका हुआ है, आप लाख कोशिशें कर रहे हैं भैया, सामने वाला वो उस चीज़ों पे तैयार ही नहीं हो रहा है, ना वो हमारी संपत्ति देने को तैयार है, ना हमारा खेत देने को तैयार है, ना हमारी प्रॉपर्टी देने को तैयार है, और जो भैया हमारा पैसे लेके गया है ना ही वो हमारे पैसे वापस कर रहा है। तो आपको कुछ नहीं करना है। जैसे कि अभी गर्मियों का टाइम चल रहा है तो अभी जो है आपको बेल फल आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। तो पका हुआ बेल फल आपको लेना है, लेकिन वो आपको उसको लेकर के थोड़े दिन के लिए क्या करना है, सुखा देना। या अगर आप देखेंगे ना तो आपको सूखा बेल फल भी मिल जाएगा, बहुत सारे लोगों के पास होता भी है, आप देखेंगे मिल जाएगा। सूखा बेल फल जो है उसको लेना है, फोड़ लेना है। फोड़ने के बाद अंदर का जो उसका वो भाग है उसके आपको पूरे नौ हिस्से कर लेना है, ठीक है। इसके बाद जो है आपको कंडे की आवश्यकता होगी, जो उपले होते हैं, क्योंकि हमको धूप देनी है, ठीक है। तो उसको सुलगा लेना अच्छे से, जब वो हो जाए उसके बाद क्या करना है, आपको भगवान के भी जहाँ पूजा पाठ आप करते हैं वहाँ बैठ जाना है। सुबह सुबह इस उपाय को करिएगा जब आप पूजा करते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको पूरी नौ आहुति देनी है और आपको नौ आहुति देते टाइम गौरी शंकर यानी हमारे शिव शक्ति के नाम का स्मरण करते हुए आपको पूरी नौ आहुति देनी है। लेकिन आठ आहुति आपको सूखा जो हमारा बेल है उसकी देनी है, और जब नौवीं आप आखिरी आहुति आप देंगे तो उसमें जो है सफ़ेद तिल लेना है थोड़े से साथ में, थोड़े से सफ़ेद तिल और हमारे जो वो सूखा बेल है वो साथ में लेकर के हाथ में, और उसको छोड़ना है और गौरी शंकर का स्मरण आपको करते हुए बोलना है। और जो व्यक्ति आपकी धन संपदा या आपकी प्रॉपर्टी में बंटवारा नहीं हो पा रहा है या अटके पड़े हैं, उनका नाम लेते हुए कि भगवान ये हमारी धन संपत्ति, हमारे खेत खलियाने इनसे निकल नहीं पा रहे हैं, भैया हमारे महादेव, हमारे गौरी शंकर हमारी कृपा करिए, हमारी प्रॉपर्टी वापस आ जाए, हमारे खेत खलियान वापस आ जाए, और जिस व्यक्ति को हमने धन दिया था वो हमें वापस कर दें। तो ये स्मरण करते हुए आपको जो है वो नौवीं आपको आहुति देनी है और भगवान से आपको प्रार्थना करनी है। आप खुद देखेंगे जो भी व्यक्ति ये काम नहीं कर रहा था वो खुद ब खुद आगे रह के आपके पास आएगा और आपसे बोलेगा कि भैया ये आपसे हमने धन लिया था, ये आपका जो ये प्रॉपर्टी है ये आप ले लीजिए, ये उपाय आप करके देखिए। ये हमारे पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा जी ने बताया हुआ उपाय है। अब जो है मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।